में आपका स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं एसएसबी ट्रेडमैन के बारे में। कट ऑफ क्या जाएगा और PREVIOUS YEAR CUT OFF क्या था, आंसर की कब जारी होगा, इससे हम रिलेटेड आपको बात करने वाले हैं। ठीक है, तो फ्रेंड सबसे पहले बता दें, अगर आपने एसएसबी ट्रेडमैन का फॉर्म फिल कर दिया है और आपका फिजिकल्स तो हो चुका है और रिटन एग्जाम हो चुका, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर ले, इसलिए कि इसकी हर छोटी बड़ी खबर हम आपको प्रोवाइड करते आ रहे हैं। इसके बाद भी अगर कहीं भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है और आपका क्वेश्चन सबसे पहले हम रिप्लाई देंगे। तो चलिए हम बात करने वाले हैं आज इसके कट ऑफ्स के बारे में और आंसर की के बारे में और PREVIOUS YEAR CUT OFF question सही करके आए हैं। तो पहले वो हम देख लेते हैं कि आप लोगों के कमेंट के अनुसार और आपके जवाब के अनुसार कितना क्वेश्चन सही है। जैसे आप मेरे चैनल पर आ जाएंगे तो यह कम्युनिटी पर आएंगे, जैसे कम्युनिटी क्लिक करेंगे तो जैसे आप नीचे आएंगे तो सबसे पहले मैंने आपको यहाँ दिख जाएगा, ठीक है, SSB TRADESMAN CUT OFF 2021 exam। ठीक है, तो आप लोगों ने कितना जवाब दिए थे, तो जैसे कि आपको मैं बता दूं, टोटल 50 से 60 अंक लाने वाले लड़के बोल रहे हैं, 55% लड़के बोल रहे हैं कि वो उनका 50 से 60 के बीच आपका सही है, और सत-, 60 से 70 के बीच, 60 के 70 के बीच कितने 24% लड़के बोल रहे हैं कि उनका सही है, और 70 से 80 के बीच कितना 17% लड़के, और 80 प्लस जो बोल रहे हैं वो 4% लड़के हैं। तो एक्यूरेंसी ऐसे देखा जाए तो आपको अधिकांश लड़के को कहना है कि मेरा 50 से 60 के बीच हमारा स्कोरिंग आ रहा है, ठीक। और उसके बाद 24% लड़के को देखा जाए तो आपको 60 से 70 के बीच। तो जो हमारा कट ऑफ रहने वाला है इस बार, वो आपका 50 से लेकर 70 तक नहीं निपट जाएगा, ठीक है, 70 टू 50 के। इसी में S C, S T, O B C, E W S इसके बारे में हम बात करेंगे, किस कैटेगरी का क्या जाएगा कट ऑफ, ठीक है। पूरे एनालिसिस करने के बाद ही आपके कट ऑफ बताया जाता है। आपके 2 दिन एग्जाम होने के बाद ही मैंने आपको एक कट ऑफ वाला वीडियो लाया कि इससे आपको परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो हम बात करेंगे इसके कट ऑफ के अनुसार, तो इसमें आपको हर कैटेगरी बाई कैटेगरी क्या कट ऑफ जाएगा बात करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, अभी तक आपने भी अगर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और जाके कम्युनिटी का में आप अपना आंसर बता सकते हैं कि कितने आंसर आपने किया है। इसमें तो निगेटिव मार्किंग नहीं था, आपने टोटल 100 क्वेश्चन करके आए होंगे, ठीक है। और मैं बता दूं आपको, सबसे पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले अगर आपने किस ट्रेड से आपने दिया है। जैसे आपने कुक से फॉर्म फिल किया था, ठीक है, तो आपको कुछ नहीं कुक लिख देना है। और अगर आप यूआर से हैं, मतलब जनरल कैटेगरी से हैं तो ठीक है, तो आपको यूआर लिखकर और कितना सही किए हैं आपको कमेंट करके इसी वीडियो में बताना होगा कि आपने 55 मारे हैं या 65 मारे हैं, ठीक है, कितना आपका सही है आपको ये कमेंट बताना है, ठीक है, कि 60 मारे हैं, ये आपको कमेंट करके बताना होगा, ठीक है। चलिए हम बात करने वाले हैं, तो आज हम बात करेंगे जो वो होगा क्या कि अगर ये जो Result आपके जारी होगा वो आपको क्या फाइनल में कट ऑफ नहीं बात करूँगा, ये मैं बात करूँगा जो आपके ट्रेड के लिए, ओनली ट्रेड के लिए आपको क्वालिफाई होना है। तो ये फाइनल के लिए फिर आपको ट्रेड के बाद फिर से आपको एक वीडियो जारी किया जाएगा जिसमें आपको फाइनल मेरिट उस पर बनाया जाएगा, ठीक है। ये आपको पास करके ट्रेड में, इसलिए ट्रेड में बहुत लड़के छटते हैं, इसलिए आपका क्या होता है मार्क्स कम पर ही बनता है, ट्रेड में बहुत लड़के छट जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड बिना देरी के चलते हैं डिटेल्स की ओर। कहीं भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है। और हम बात करने वाले हैं आज के 2023 के जो कट ऑफ होंगे उसी के रिगार्डिंग बात करते हैं। आइए, आपको यहाँ दिख जाएगा टोटल पोस्टों की संख्या, ठीक है, कितनी थी 1522, ठीक। यहाँ आपका ड्राइवर का, ठीक है, ट्रेड का नाम लिखा गया है, टोटल जनरल में पोस्ट, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, ठीक है। टोटल पोस्टों की संख्या कितना है 574। ये प्रोसेस आपने ऑलरेडी पहले से जानते होंगे। अगर जो स्टूडेंट अगर जिस ट्रेड से भरा है तो उसको आपको ट्रेड का नाम लिखना है और आप किस कैटेगरी से हैं कमेंट करके आपको बताना है, ठीक है। ये कंपलसरी है आपको। मैं आपको ये इसलिए मैं पोस्ट दिखला दे रहा हूँ कि अगर फिर से अगर आपको रिकॉल हो जाए कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और आपका कितना सीट है, ठीक है। और यहाँ आप देख सकते हैं हर ट्रेड का नाम यहाँ दिया गया है, ट्रैब, ठीक है। आप यहाँ देख ले आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं। बस ये आपको शॉर्ट इन्फॉर्मेशन है। हम बात करते हैं इसके बाद कट ऑफ्स के बारे में, ठीक है। चलिए आगे की ओर चलते हैं। आपने देख लिए होंगे कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं और कितना आपका सीट है, ठीक। तो फ्रेंड अब बात करने वाले हैं कट ऑफ्स के बारे में। जो इस बार जाएगा वो आपको देखिए, अगर जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं 75 से तिरसठ के बीच अगर आपका मार्क्स आ रहा है, ठीक है, अगर आप सही करते हैं तो आप समझ जाइए कि आपको ट्रेड के लिए, ठीक है, ट्रेड के लिए कंपलसरी आपको बुलाया जाएगा, ठीक है। आपका Result कंफर्म रहेगा कि अगर आप देखिए, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अधिकांश लड़के किस पर 50 से 60 के बीच वाले में कमेंट किए हैं, ठीक है। तो जनरल का आपको पता ही होगा जनरल आपको 60 प्लस जाने वाला है, इसलिए मैंने आपको जो एक्यूरेंसी निकला है उसके हिसाब से मैंने तिरसठ रखा है। तिरसठ से पचहत्तर के बीच अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका कंपलसरी है कि Result आएगा और आपका ट्रेड होगा, इसलिए आप अपना ट्रेड पर ध्यान दें, ठीक है। ई डब्ल्यू एस सत्तर से पैंसठ के बीच अगर आपका मार्क्स है तो आप भी ट्रेड की तैयारी करना शुरू कर दें, नहीं तो आपका ट्रेड में गड़बड़ा जाएगा। इसलिए कि मैंने ऑलरेडी बहुत ऐसे स्टूडेंटों को देखा हो कि जो अच्छे मार्क्स होने के बावजूद आपका ट्रेड में उनका नहीं निकला, इसलिए कैंसिल हो गया। कैंसिल क्या मतलब वह छट गया, ठीक है। ओबीसी कैंडिडेट आपको चौहत्तर से संतावन के बीच अगर आपका मार्क्स है तो आप समझ जाइए कि आप तैयारी में लग जाइए कि आप अपना ट्रेड पर ध्यान दीजिए, नहीं तो सारा किया कराया, सारा फिजिकल्स दिया गया, हरा सारा एग्जाम का मेहनत आपका बेकार चल जाएगा, ट्रेड में छटते हैं। इसलिए बहुत मतलब बैच में ना मतलब आपको पचास बंदे को बुलाया जाएगा तो समझ जाइए कि आपसे तीन बंदे को, दो बंदे को सिलेक्ट किया जाता है। इसीलिए मैं बोलता हूँ इसलिए कि ये जो आपको तो नॉर्मली आपको क्वालिफाई कर लेंगे, ठीक है, एग्जाम आपको तो क्वालिफाई हो जाएंगे। उसके बाद जो सबसे है ना ट्रेड, ट्रेड में आपको बहुत छटते हैं, नहीं पता है तो आप अगर अपने प्रीवियस ईयर दिए भी होंगे कोई स्टूडेंट, उनसे बात कर लीजिएगा कि ट्रेड में कितने लड़के को छाटा जाता है, कैसे छाटा जाता है। एकदम हर एक बैच में पाँच पचास में तो पाँच को खूब से खूब लेगा तो पाँच को लेगा। अभी बी एस एफ वाले में दो सौ का था, दो सौ में मैं बता दूँ आपको फिजिकल्स में रनिंग में कुछ बंदे को छाटिए, फिर डॉक्यूमेंट्स में बहुत लड़के को छाटे, डॉक्यूमेंट्स में नहीं आपको डॉक्यूमेंट्स में ट्रेड सर्टिफिकेट में बहुत छाट रहा था यहाँ, तो इसमें भी आपको ट्रेड सर्टिफिकेट आपको देखा जाएगा, ये आपको कंफर्म पता है। तो ट्रेड सर्टिफिकेट में छाटेंगे, फिर उसके बाद क्या, उसके बाद हाइट, सॉरी हाइट बोल रहे हैं, उसके बाद ट्रेड जो आपको कराया जाएगा उसमें आपको छाटने की प्रक्रिया है। इसमें इसमें बहुत इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर साठ और पैंसठत्तर के बीच जनरल भी वाला है ना, तिरसठ भी है, तो आपका कंपलसरी है कि आपका Result होगा, इसलिए कि बहुत इसमें छटते हैं लड़के क्या चीज़ में, तो ट्रेड में ही। तो चलिए आगे बात करते हैं। अगर एससी कैंडिडेट हैं तो आपका देखिए उनचास नंबर कम से कम और अंठावन नंबर अगर आपके बीच उनचास से अंठावन के बीच है तो कंपलसरी रहे कि आपका Result हो जाएगा, ठीक। और आगे बात करते हैं एससी के एसटी के लिए बात कर ले, एसटी कैंडिडेट में तिरपन से चौवन चौवालीस के बीच, चौवालीस के बीच है आपका, तो आप लोग भी सिलेक्ट हैं कि आपका कंफर्म है कि Result आ जाएगा, ठीक है। तो आने के बाद आपको ये नहीं कि Result आ गया तो नहीं, सबसे मेहनत किस पर करना है, ट्रेड पर। और एक और बात, जो अभी ट्रेड सर्टिफिकेट बनाए वो आपने अच्छे तरह से बनाए, इसलिए कि आपको ट्रेड सर्टिफिकेट पर ही आपको वहाँ से डिस्क्वालीफाई भी कर दिया जाता है, ठीक है। एज मतलब दो साल का एक्सपीरियंस उसमें देख ले कि दो साल के बीच होना चाहिए। मैं ऑलरेडी आपसे एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बता दूंगा कि आपका जो ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए वो किस प्रकार होना चाहिए, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है एसएसबी में, एक एक चीज़ ऑलरेडी मैंने प्रीवियस ईयर भी मैंने बनाया हुआ वीडियो, अगर आपने वो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं।
और मैं तो फिर से आपको मैं नया वीडियो बताऊंगा जिसमें आपको प्रीवियस ईयर में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगे थे और इस बार क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो फ्रेंड इसके बाद भी अगर कोई भी जानकारी अगर चाहिए तो कमेंट करें, मैं कमेंट का आपको रिप्लाई दूंगा। और साथ ही आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जैसे एससी कैटेगरी से हैं और आपने कुक से फॉर्म को फिल किया है और कितना आपने क्वेश्चन करके सही आए हैं। ऐसे तो आपने पता है कि 100 क्वेश्चन है तो 100 में यानी आपने 100 को 100 रंग के आए होंगे, ठीक है। लेकिन आपने कितना सही किया, 65 किया, ठीक है, कि 70 किया या 50 किया, आपको कमेंट करके आपको बताना होगा। तो जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। और आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें और आपका सिलेक्शन पक्का हो। जय हिंद, वंदे मातरम।